Hello everyone, welcome back to my channel unique foods by shashi. आज जो रेसिपी मैं लेकर के आई हूँ, इसको सिर्फ एक कटोरी आप सुबह खा लीजिए और दिन भर आप एनर्जी से भरपूर रहिए। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बनाना इसको इतना ज़्यादा आसान है कि कोई बच्चा भी इसको बना ले। और इसके जो फ़ायदे हैं वो तो गिनाने लगो तो फिर शायद कम पड़ जाएगी मेरी ये वीडियो भी। तो फ़ायदे आप बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए, फिर जानिए कि एक्चुअल में इसके फ़ायदे कितने हैं। और ये टेस्टी भी इतनी ज़्यादा लगती है कि इसको कोई भी बहुत मन से खा लेता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए दूध। तो मैंने लिया है गाय का दूध आधा लीटर। इसको मैंने चढ़ा दिया है गैस पे और ये गर्म होगा, इसको अच्छे से बॉयल होने देंगे पहले। उसके बाद इसमें हम कुछ चीज़ें मिलाएंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये रहा गेहूं का दलिया जो मार्केट में बहुत आसानी से अवेलेबल है और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है और जो feeding मदर्स होती हैं, जिनको lactation की प्रॉब्लम होती है, उनके लिए ये रेसिपी बहुत ज़्यादा कारगर होती है। तो इसके लिए आप इसको बना सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं, बूढ़ों को दे सकते हैं। डाइजेस्ट भी ये बहुत आसानी से हो जाती है। तो इसमें किसी तरह की कोई परेशानी नहीं है, ना तो इसको बनाने में और ना ही खाने में। और फ़ायदे इसके बहुत ज़्यादा हैं। इसको खाने से आपको भूख भी बहुत लंबे समय तक नहीं लगती है, आपका पेट भरा भरा सा रहता है। इसमें आप ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हैं और चाहें तो इसमें आप ताज़े फल भी मिला करके खा सकते हैं। तो दोनों तरीके से आप इसको खा सकते हैं। तो देखिए दूध में बॉयल आ गया है, दूध उबलने लग जाएगा तो फ्लेम को हमें धीमा कर देना है ताकि ये बाहर नहीं आए, क्योंकि दूध फटाफट से बहुत जल्दी बाहर आ जाता है। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगेगी तो जानने वालों में शेयर कर दीजिएगा, जिसको भी रिक्वायरमेंट हो इस तरीके का नाश्ता बनाने की। इसको आप स्वीट डिश की तरह भी खा सकते हैं, क्योंकि ये मीठा बनता है, चीनी डाल करके आप इसको बना सकते हैं या फिर गुड़ डाल के भी, या फिर अगर दोनों नहीं चाहते हैं तो आप इसको मिश्री डाल के भी इस्तेमाल कर सकते हैं मीठापन के लिए, जो भी आपको सुविधाजनक लगे। और इसको आप ठंडा करके फ्रिज में रख के खीर की तरह भी खा सकते हैं। मतलब इसको बहुत तरीके से हम खा सकते हैं और इसके फ़ायदे बहुत ही ज़्यादा हैं। और मैंने इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड कर दिए हैं, ये आपके लिए पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ऐड करें, नहीं तो नहीं भी करें। और फिर इसमें हम एक मुट्ठा डाल देंगे मखाना, जो कि प्रोटीन से भरपूर है, आयरन से भरपूर है। तो इसको हमने इतना ज़्यादा हेल्दी बना दिया है और आज मैं इसमें शुगर नहीं डाल रही हूँ, या फिर अगर इच्छा हो तो आप थोड़ा सा डाल सकते हैं आधे चम्मच के आसपास, क्योंकि गेहूँ का दलिया और दूध जो है वो गाढ़ा होकर के ऑलरेडी थोड़ा मीठा हो जाता है, तो मैंने बहुत थोड़ा सा डाल दिया है कि चलो इसमें थोड़ा सा मीठा हो जाए ताकि खाने वाले को थोड़ा सा मीठेपन का एहसास हो। और ठंडा होने के बाद खाइए, गर्मा गर्म खाइए, जैसे आपकी मर्ज़ी आप इसको खाइए और एंजॉय करिए, इसके फ़ायदे लीजिए। बच्चों को आप नाश्ते में दे सकते हैं, बड़े लोग भी इसको खा सकते हैं। और देखिए बन कर के रेडी हो गया है। ये दूध में जाने के बाद से दलिया थोड़ा सा स्टिकी हो जाता है, तो इसको खाने से क्या होता है, बच्चों का डाइजेशन जो होता है वो काफ़ी अच्छा होता है। इसमें फाइबर बहुत होते हैं, तो जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं उनको भी आप नाश्ते में बना करके दे सकते हैं। अगर आप दूध में नहीं बनाना चाहते तो इसको सिर्फ पानी में थोड़ा सा नमक डाल करके नमकीन दलिया बना सकते हैं। कुछ सब्जियों के साथ, जैसे कि शिमला मिर्च हो गया, गाजर हो गया, इस तरह की सब्जियां डाल करके भी आप इसको बना सकते हैं। तो जिनको नमकीन खाना हो वो नमकीन बना सकते हैं, मीठे के लिए आप मीठा डाल सकते हैं। कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी मुझे एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये हेल्दी रेसिपी बना करके आप खुद भी खाइएगा और अपने बच्चों को भी खिलाइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.